नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोद और आज की इस वीडियो में हम चानेंगे डिजिटल सिगनेचर के बारे में एक्जामपल के लिए आप देखेंगे यहाँ पर हमने एक सिगनेचर क्रियेट किया हुआ है जिसको आप अपने MS Word में सेव करके रख सकते हैं और जब भी जहाँ भी चाहें आप इसे इंसर्ट कर सकते हैं MS Word भी हमें एक आप्शन देता है जिससे हम डिजिटल सिगनेचर क्रियेट कर सकते हैं जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर टेक्स्ट के अंदर एक आप्शन आपको दिखाई देगा add a signature line का बट इसमें एक problem ये होती है कि इसमें हमें सक्से पहले sign in करना पड़ता है sign in करने के बाद ही आप इस signature को create कर सकते हैं और ये हमें certified करता है कि आप एक Microsoft Partner है तब ही आप इस digital signature का use कर सकते हैं मैं signature का भी आपको use दिखाता हूँ कि आप बिना sign in करें आप किस तरीके से इसका signature यहाँ पर create कर सकते हैं और साथी साथ अगर आप इस तरीके का signature बना कर अपने MS Word में save करके रखना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं सबसे पहले हम यहाँ पर एक नया page ले लेते हैं नया page लेने के बाद सबसे पहले हम जाएंगे यहाँ insert tab के अंदर इंसर्ट tab में आप जाएंगे यहाँ पर text वाले option में और यहाँ पर आपको दिखाए देगा signature line का एक option इस पर जैसे आप click करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाए देगा signature setup यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है जैसे मालीचे हमने डाल दिया यहाँ पर विनोग कुमार पांडी यहाँ पर आप अपनी पोस्ट डाल सकते हैं जैसे मालीचे मैंने डाल दिया मैनेजर और मैनेजर डालने के बाद यहाँ पर आपके सामने email id का option है अगर आप अपनी email id डालना चाहें आपर तो आप डाल सकते हैं और यहाँ पर आपको simply OK बटन पर press करना है और OK करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर एक signature create हो जाएगा बट यह भी certified नहीं है क्योंकि हमने इसको Microsoft से login नहीं किया हुआ है अब बात करते हैं digital signature की तो digital signature create करने के लिए आपको जाना है यह इनसर टैब में और यहाँ पर सबसे पहले आपको shape में जाना है और shape में आप और आपको एक line create करनी है line लेने के बाद आपको यहाँ पर line को create कर लेना है जैसे आप line create करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने lines के काफी सारे format दिखाई देंगे जिसमें से आप कोई भी एक format यहाँ पर select कर सकते हैं माली जै मैंने यह वाला format यहाँ से select कर लिया select करने के बाद नीचे की तरफ आप जाएंगे नीचे की तरफ आने के बाद यहाँ पर आप अपना नाम टाइप कर लिए जैसे मैं टाइप कर लेता हूँ यहाँ पर reload कुमार पांटे और इसके बाद इसे select करके control भी कर देता हूँ ताकि यह थोड़ा सा bold हो जाए bold होने के बाद इस वाली line को आपको select करना है इस line को select करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर यह arrow दिखाई देगा इस arrow को select करने के बाद आपको arrow से नीचे की तरफ आना है अपने keyboard का arrow का use करना है और इसकी मदब से आपको नीचे आ करके इसको यहाँ पर adjust कर लिजे इस line को adjust करने के बाद इसके नीचे फिर से आपको आना है इसके नीचे आने के बाद यहाँ पर आप अपनी post यानी designation को type कर लिजे जैसे मैं यहाँ पर type कर लेता हूँ website developer website developer आप देखेंगे बोल्ड है तो इसको हमें क्या करना है select करना है और यहाँ से बोल्ड को हटा देना है उसके बाद नीचे की तरफ आजाएंगे फिर से हम और इसके नीचे आपको अपनी company का नाम type कर लेना है जैसे मैं डाल देता हूँ यहाँ पर excel info tech pvt यानि private ltd यानि की limited इसके डालने के बाद आप बात करते हैं आपर signature की आप signature को किस तरीके से use करेंगे तो signature को add करने के लिए सबसे पहले आपको एक white paper पर signature अपना कर लेना है उसके बाद उसकी photo click करने के बाद यहाँ पर system में उसको upload कर लेना है और उसके बाद आपको जाना है insert tab के अंदर और यहाँ पर आपको picture पर click करना है और यहाँ पर आपको this device पर click करना है जहाँ पर भी आपने अपना signature रखा हुआ है वहाँ पर इसको select करना है और यहाँ पर कर देना है insert जैसे आप insert button पर click करेंगे तो आप देखेंगे आपका signature यहाँ पर insert हो जाएगा और उसके बाद इसे corner से पगड़ करके थोड़ा सा छोटा कर लीजिए छोटा करने के बाद इसको आप अपने हिसाब से यहाँ पर signature को adjust कर लीजिए मालेज़ हम यहाँ पर इसको signature को रख लेते हैं अभी आप देखेंगे मैं इसको यहाँ पर set कर रहा हूँ तो हमारा text automatically यहाँ पर fit हो रहा है तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा text wrapping का use करना पड़ेगा यहाँ पर जाएंगे हमलों text wrapping पर और यहाँ पर हम यूज़ करेंगे behind text behind text का use करने के बद इसको हम signature को यहाँ पर ले आएंगे लाने के बाद यहाँ पर इसको adjust कर लेंगे इस तरीके से और इसके अंदर आपको यहाँ पर connection का एक option दिखाई देगा, correction पर आपको click करना है, correction पर click करने के बाद आपके सामने यहाँ पर white color का corrections आपको दिखाई देगा, जिसमें से जो भी आप correction select करना चाहें, वो यहाँ पर select कर सकते हैं, जैसे माली जै हमने इसको select किया यहाँ पर, और उसके बाद आप देखेंगे, आपका signature है, वो थोड़ा सा lightly है, इसको dark करने के लिए वापस से आपको इस पर click करना है, और यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा, artist effect का, इस पर आपको click करना है, इस पर click करने के बाद तो नीचे की तरफ आपको यहाँ पर थोड़ा सा dark option दिखाई देगा, इस पर जैसे आप click करेंगे, तो आपका signature थोड़ा सा dark हो जाएगा, इसके लावा यहाँ पर colors पर जाकर के आप इसे थोड़ा सा और भी dark कर सकते हैं, यहाँ पर जो भी option select करना चाहें, उस option को यहाँ पर जैसी select करेंगे, तो यह थोड़ा सा और आपका dark हो जाएगा, और इस तरीके से आप अपने signature को यहाँ पर create कर सकते हैं, अब create करने के बाद आप अपने इस data को किस तरीके से MS Word में save कर सकते हैं, उसे मैं आपको बता देता हूँ, तो इसके लिए सबसे पहले आपको सभी data को एक साथ select करना है, select करने के बाद आपको जाना ह यहां से insert tab के अंदर, insert tab पर जाने के बाद यहां पर आपको जाना है, quick part gallery पर, quick part पर जाने के बाद यहां पर आपको लेना है auto text, auto text लेने के बाद यहां पर आपको select करना है, save selection to auto text gallery, इस पर जैसे आप click करेंगे तो आप से यहां से नाम मांगेगा, तो नाम आप यहां पर जो भी रखना चाहें वो रख सकती हैं जैसे मैं आपर टाइब कर लेता हूं विनोद signature और इसके बाद यहां पर मैं इसे OK बटन पर क्लिक कर देता हूं अब आपको जब भी यह signature रखना है तो आपको सिर्फ जहां पर रखना है वहाँ पर क्लिक कर लेना है और इसके बाद इसके बाद इसको सब कुछ क्लियर करके एक बार आपको दुबार सर इंसेट करके दिखाता हूं जैसे मालेजी हमने यहां पर एक नया पेज ले लिया और यहां पर अगर मुझे अपना वह signature इंसर्ट कराना है तो इसके लिए मैं वापस से जाओंगा Quick Part Option पर Quick Part Option पर जाने के बाद यहां पर Auto Text को सिलेक करूँगा और यहां पर आपको दिखाए देगा Windows Signature का एक बॉक्स जैसी मैं इस प्रिटन पर क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे मेरा वो signature यहां पर रेप्रिजन्ट हो जाएगा तो इस तरीके से आप Digital Signature का यूज कर सकते हैं तो चैनल को लाइक कमेट शेर जरूर कीजेगा धन्यवाद